हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel industrial Guru पर। और आज हम जानने वाले हैं किस तरह से ये PPPPU pump काम करता है, जिसको हम जनरली पप्पू पंप भी बोलते हैं। तो किस तरह से ये पप्पू पंप हमारा काम करता है, क्या इसकी एप्लीकेशंस हैं, क्यों हम इसको यूज़ करते हैं, तो जानते हैं। देखो, पप्पू पंप हम यूज़ क्यों करते हैं, जो हमारे कंपनीज़ में, इंडस्ट्रीज़ में या पावर प्लांट में जहाँ पर भी बॉयलर हम यूज़ करते हैं, तो बॉयलर से हम सप्लाई करते हैं स्टीम अपनी किसी एप्लीकेशंस या मीडिया को हीट करने के लिए। अब जब वो मीडिया हीट हो जाता है तो हीट होने के बाद वहाँ से जो हमारी वेपर फॉर्म में स्टीम है, हीट होने के बाद वो कन्वर्ट हो जाती है लिक्विड फॉर्म में, यानी हमारा कंडेंसेट जिसको हम बोलते हैं। उस कंडेंसेट को वहाँ से बॉयलर तक लेके जाने का काम हमारा कौन करता है, PPPPU pump. PPPPU pump का मेन काम होता है कि हमारे जो कंडेंसेट लिक्विड है उसको पंप बॉयलर के फीड वाटर टैंक तक लेकर जाए। तो अब ये इस पंप की खासियत ये है कि ये पंप, इसमें कोई भी इलेक्ट्रिकल सप्लाई यूज़ नहीं होती है, कोई भी पंप या इलेक्ट्रिकल पंप इसमें यूज़ नहीं होता। ये किसके थ्रू कैसे काम करता है, ये स्टीम प्रेशर पे ही काम करता है। स्टीम प्रेशर से ही पानी को पुश करके ये बॉयलर तक लेकर जाता है। तो इस पप्पू पंप में कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, क्या इसकी इंटरनल असेंबली जो है उसके क्या-क्या पार्ट्स हैं, किस तरह से इसका inlet और exhaust valve काम करता है, आज हम उसके बारे में अच्छे से जानने वाले हैं। तो अगर हम इस पप्पू पंप का जो पिक्चर हमने दिखाई हुई है, इसमें सबसे ऊपर का जो शेल है इसको हम रिसीवर बोलते हैं। नीचे इसका जो टैंक है जिसको हम पप्पू पंप बोलते हैं, इसके inlet और डिस्चार्ज में दो एनआरवी या चेक वाल्व लगे हुए हैं जो बैक प्रेशर्स ना आए इसके लिए, और इसके रिसीवर और पप्पू पंप के बीच में भी एक आपका स्ट्रेनर लगा हुआ है, जो कोई भी अगर इसमें पार्टिकल्स या कुछ ऐसा है तो वहाँ स्ट्रेन हो जाए। ठीक है, अब हम इसकी इंटरनल असेंबली को अच्छे से जानते हैं कि किस क्या-क्या उसके पार्ट्स हैं और वो कैसे वर्क करता है इंटरनली पप्पू पंप के अंदर। जैसे कि इस वीडियो में आप देख पा रहे हैं, सबसे नीचे जो बॉल दिख रही है आपको, ये इसका फ्लोट है जो पानी में अप डाउन करता है। इसके बाद जो रेड कलर की रोड दिख रही है इसको हम पुश रोड भी बोलते हैं। और ऊपर जो स्काई ब्लू कलर की डिस्क दिख रही है जिसको हम एक्चुएटर डिस्क बोलते हैं। और ऊपर जो मेन सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इसके, वो ब्लू कलर्स के जो दिखाई दे रहे हैं, वो है इसका inlet और exhaust valve. इसी पे पूरे इस मैकेनिज्म की डिज़ाइनिंग है कि कब इस inlet वाल्व को ओपन होना है, कब इस exhaust valve को ओपन होना है। इसी की डिज़ाइनिंग पे पूरा ये मैकेनिज्म काम करता है। नीचे स्प्रिंग असेंबली है इसकी और मैकेनिज्म है जिस पे ये असेंबली काम करती है। तो inlet और exhaust valve की शीट भी बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, और inlet exhaust valve किस तरह से कब ओपन और कब क्लोज होते हैं वो अब हम एक वीडियो और एनिमेशंस के थ्रू जानने वाले हैं कि किस तरह से पप्पू पंप पहले काम करता है, कब हमारा inlet वाल्व ओपन होता है, कब हमारा exhaust valve ओपन होता है और किस तरह से पानी को पुश करके ये हमारा कंडेंसेट वाटर को पुश करके बॉयलर तक लेकर जाता है। तो देखिए पहली पिक्चर, इस पिक्चर में जो हमने आपको दिखाई हुई, इसमें inlet वाल्व है, कंडेंसेट inlet आ रहा है, कंडेंसेट आउटलेट का वाल्व उधर है, उधर चेक वाल्व लगा हुआ है, इधर भी चेक वाल्व लगा हुआ है। इसमें ये इंटरनल मैकेनिज्म है जिसमें ये फ्लॉट है, ऊपर inlet और exhaust valve है। अभी ऊपर क्या हो रहा है देखो, अगर हम ध्यान से देखें कि इसमें स्टीम आ रही है, किससे? Inlet वाल्व से स्टीम आती है और exhaust valve से यही वेपर प्रेशर जो इसके अंदर होता है वो बाहर निकल जाता है। तो अभी हमारा कौन सा वाल्व ओपन है? अभी हमारा exhaust valve ओपन है और inlet वाल्व क्लोज्ड है। जब भी हमारा जो PPPPU pump है वो खाली होगा, खाली कंडीशन में हमारा जो फ्लोट होगा वो नीचे होगा, और जब ये फ्लोट नीचे होगा उस केस में हमारा exhaust valve ओपन होगा और inlet वाल्व क्लोज होगा, बंद रहेगा। तो अब जैसे जैसे पानी इसके अंदर एंटर करता जाएगा PPPPU pump के अंदर, जैसे जैसे पानी PPPPU pump में भरता जाएगा हमारा फ्लोट क्या होगा, धीरे धीरे ऊपर उठता जाएगा। तो देखिए तो देखिए हमारा जो PPPPU pump है उसमें पानी भर रहा है धीरे धीरे, तो हमारा फ्लोट क्या हुआ, थोड़ा सा ऊपर उठने लगा है। देखो अभी भी हमारा जो पंप है वो अभी, जो हमारा फ्लोट है वो अभी ऊपर उठ रहा है। उस केस में भी अभी भी हमारा exhaust valve ओपन है और inlet वाल्व क्लोज है। ये अभी अभी भी इस कंडीशंस में आपकी कंडीशन अगर हम देखेंगे कि हमारा डिस्चार्ज वाल्व से पानी आगे नहीं जा रहा है, inlet वाल्व अभी भी ओपन है और फ्लोट अभी भी धीरे धीरे ऊपर उठ रहा है। और जो टैंक के अंदर का वेपर प्रेशर है वो अभी कहाँ से निकल रहा है, क्योंकि देखो टैंक के अंदर प्रेशर है तो पानी को अगर अपना स्पेस लेना है तो उसके लिए जो टैंक के अंदर हमारा वेपर है या स्टीम है उसको पहले बाहर निकलना होगा। तो बाहर कहाँ से निकलेगा? Exhaust valve से। तो स्टीम बाहर निकलती जाएगी, या कहे तो वेपर प्रेशर जो इसके अंदर होगा वो exhaust valve से बाहर निकलता जाएगा और हमारा जो पानी है वो टैंक के अंदर आता जाएगा। और inlet राइट, अब inlet लाइन जो है वो अभी भी क्लोज है हमारी, तो पानी का लेवल अभी उतना नहीं है कि अभी ये inlet inlet valve open हो और exhaust valve क्लोज हो। तो अभी भी हमारा पानी का लेवल इसमें अभी कम है, तो पानी का लेवल अभी बढ़ेगा। देखिए अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ कि हमारा फ्लोट अब टॉप टॉप मोस्ट पोजीशन पे है, मतलब अब हमारा फ्लोट सबसे टॉप मोस्ट पोजीशन पे है। इस केस में क्या होगा, हमारा जो exhaust valve है जिधर से स्टीम वेप या टैंक के अंदर का जो प्रेशर है वो बाहर जा रहा था वो बंद हो जाएगा। तो आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे हमारा exhaust valve ओपन हो गया है और अभी इस कंडीशंस में हमारा क्या हो गया, जो inlet वाल्व है वहाँ से स्टीम इसके अंदर एंटर करेगी। जनरली इसके अंदर चार पाँच K G, four to five K G per centimetre square या फोर इतने प्रेशर्स की स्टीम इसमें inlet करती है। इस हाई प्रेशर स्टीम से होता क्या है कि इस हाई प्रेशर स्टीम से ही हमारा जो PPPPU pump का पानी है वो आगे की तरफ पुश होता है। इस केस में हमारा क्या होगा कि जब इतना हाई प्रेशर से इस टैंक के अंदर आएगा तो उस उस प्रेशर से ही हमारा पानी ये सारा ट्रांसफर्ड हो जाएगा बॉयलर तक। तो इस तरह से ये पंप काम करता है। तो अभी हमारा जो क्या है वो inlet valve inlet valve open है और exhaust valve क्लोज है। तो यहाँ से इस प्रेशर्स को निकलने के लिए चार पाँच या जो भी हमारा प्रेशर है छः के जी तक का प्रेशर है उसको पुश करेगा इस पानी को और कहाँ से डिस्चार्ज लाइन से डिस्चार्ज करेगा। तो फिर जब ये डिस्चार्ज करेगा तो ये हमारा जो फ्लोट है वो धीरे धीरे नीचे आने लगेगा। देखिए अब देखिए हमारा फ्लोट क्या है, धीरे धीरे नीचे आ रहा है, पानी का लेवल डाउन हो रहा है। तो अभी अगर आप देखोगे तो inlet लाइन और डिस्चार्ज लाइन दोनों ही तरफ पानी है, मतलब पानी अभी हमारा डिस्चार्ज साइड में जा रहा है। और inlet लाइन ऊपर जो inlet वाल्व है हमारा, inlet जो वाल्व है ऊपर देखेंगे अगर आप तो inlet वाल्व अभी भी ओपन है, इधर से स्टीम प्रेशर कंटिन्यू आ रहा है और exhaust valve क्लोज है। तो जब हमारा ये भर जाता है तो उस टाइम हमारा inlet inlet वाल्व ओपन हो जाता है और exhaust valve क्लोज हो जाता है। और जब ये बिल्कुल खाली हो जाएगा तो उस केस में हमारा exhaust valve खुल जाएगा और inlet वाल्व बंद हो जाएगा। तो अभी पानी का लेवल धीरे धीरे डाउन जा रहा है और ये जो ऑरेंज कलर से दिख रहा है ये स्टीम है और ब्लू जो दिख रहा है वो वाटर है। तो देखिए यहाँ पे हमारा पानी है बिल्कुल लोअर कंडीशंस में आ गया है। इस केस में अभी भी हमारी स्टीम प्रेशर इसमें आ रहा है और exhaust valve क्लोज्ड है और पानी अभी भी डिस्चार्ज हो रहा है हमारे डिस्चार्ज लाइन के थ्रू, क्योंकि अभी भी हमारा जो फ्लोट है वो अपनी लोअर लोअर मोस्ट पोजीशन पे या सबसे नीचे आना था वहाँ तक नहीं आया है, इसलिए अभी भी हमारा जो स्टीम वाल्व है, inlet inlet जो वाल्व है वो ओपन है। ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे अगेन पानी बढ़ना स्टार्ट हो गया है और हमारा डिस्चार्ज वाल्व की एनआरवी ये क्लोज हो गई है और exhaust valve ओपन हो गया है और inlet वाल्व जो है तो हमारा वो क्लोज हो गया है। अब हमारा inlet वाल्व क्लोज हो गया है ऊपर और exhaust valve ओपन हो गया है। अब exhaust valve के थ्रू जो भी इस टैंक के अंदर का प्रेशर है वो बाहर निकल जाएगा और पानी इसके अंदर एंटर करने लगेगा। ठीक है, तो इस तरह से ये पूरा PPPPU pump हमारा काम करता है। यही साइकिल इसमें रिपीट होती रहती है, पानी बढ़ता रहता है, फ्लोट ऊपर जाएगा। जब फ्लोट ऊपर जाता है तो जनरली PPPPU pump में से एक साउंड भी आती है स्ट्रोक की, तो हर ये एक, एक, एक मिनट में दो या थ्री टाइम्स स्ट्रोक करता है हमारा PPPPU pump और इसी स्ट्रोक से हमारे पता चलता है कि हमारा PPPPU pump वर्किंग कंडीशन में है। और इस तरह से ये PPPPU pump हमारे कंडेंसेट वाटर को बॉयलर तक ले जाने का काम करता है। अगर इस वीडियो में आपको कोई भी कन्फ्यूजन है, किस तरह से कोई भी आपको डाउट है तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो हमारी कुछ भी यूज़फुल लगी हो, आपको कुछ लर्न हुआ हो इस वीडियो से, तो हमें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारी वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Thank you.